ये कुछ कस्टम रोम्स जिनको यूज करके तुम अपने bgmi के अंदर 60 या फिर 90 FPS ले सकते हो, वो भी बिल्कुल स्टेबल, एंड तुम अपने गेमिंग एक्सपीरियंस को इंक्रीज कर सकते हो अपने बूढ़े फोन में। लास्ट में तुम्हें एक बोनस रोम के बारे में बताने वाला हूँ जो कि लिटरली में बहुत ज्यादा औसम है, तो उसको भी जरूर देख के जाना। सो टॉप थ्री पे जो रोम आती है उसका नाम है चेरिश ओएस एंड ये एक गेमिंग कस्टम रोम है। एंड इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको कोई एक्स्ट्रा फीचर नहीं देखने मिलेगा क्योंकि एक गेमिंग रोम है। एंड अगर तुम अपने फोन में ओनली गेमिंग करना चाहते हो तो ये रोम ही तुम इंस्टॉल करना, क्योंकि इस रोम के अंदर तुम्हें बैटरी बैकअप और बाकी सारी चीजें भी अच्छी मिल जाती है। एंड इसमें कोई बग वगैरह भी नहीं है। एंड उस, इसमें आप गूगल फोटोज का अनलिमिटेड बैकअप भी ले सकते हो। हाँ, ये एक बहुत अच्छा फीचर है, तो तुम ये भी ले सकते हो। बात करें किन किन फोन में स्टेबल चलेगी तो इसको तुम यूज कर सकते हो Samsung, Realme, Redmi, Poco, Moto और वन प्लस, इन सभी में यूज कर सकते हो। एंड वीवो के फोन में तो तुम्हें पता ही है बूट लोडर अनलॉक नहीं होता है, तो उसमें तो यूज ही नहीं कर पाओगे। बाकी बढ़ते हैं अपनी सेकंड रोम पे। तो टॉप सेकंड पे जो रोम आती है उसका नाम है डियर फेस्ट रोम। एंड अगर इसके फीचर्स की बात करें तो ये आपको गेमिंग तो स्टेबल करा ही देगा, साथ ही में आप इसको डेली बेसिस पे भी यूज कर सकते हो। इसके अंदर भी आपको गूगल फोटोज का अनलिमिटेड बैकअप मिल जाता है। एंड साथ ही में इसमें जो सबसे बड़ा फीचर है वो है कि आप इसमें फास्ट चार्जिंग कर सकते हो, क्योंकि सच में भाई बहुत अच्छा फीचर है। इस रोम को आप यूज कर पाओगे रियलमी, सैमसंग और वन प्लस के फोन में, जिसमें आपको बग्स नहीं देखने मिलेंगे। लेकिन अगर तुम इसको यूज करते हो अपने रेडमी, पोको और मोटो के अंदर तो उसमें थोड़े तुम्हें बग्स देखने मिल जाएंगे, जो कि होता है हमारा बैटरी इशूज। तो तुम एक बार यूज करके देख लेना, अगर अच्छा लगा तो ठीक है, वरना चेंज कर देना। बाकी बढ़ते अपनी अगली रोम पे। एंड टॉप वन पे जो रोम आती है वो है एवोल्यूशन एक्स। एंड ये लिटरली में भाई बहुत ज्यादा अच्छी रोम है गेमिंग के लिए। इसमें आप गेमिंग तो कर ही पाओगे, साथ ही में आप इसमें डेली बेसिस पे भी यूज कर पाओगे। एंड डेली बेसिस पे भी आपको बहुत ज्यादा स्मूथनेस देखने मिलेगी। एंड इसलिए मैंने इसको टॉप वन पे रखा है। इस वाली रोम के अंदर भी आपको गूगल फोटोज का लिमिटेड बैकअप मिल जाता है। एंड इस वाली रोम को आप यूज कर सकते हो अपने सैमसंग के ओल्ड और न्यू फोन के अंदर, रियलमी के अंदर, रेडमी के अंदर, पोको के अंदर एंड मोटो के अंदर। बाकी आप इसको वन प्लस में यूज मत करना, मतलब कि करके देख लेना, अगर चल जाए तो ठीक है, वरना फिर रहने देना, क्योंकि मुझे लगता है उसमें बग्स आ सकते हैं वन प्लस के फोन में। बाकी जो फोन मैंने बताया उनके अंदर ये बिल्कुल स्टेबल चलेगा, तो यूज करके देख लेना एक बार, मस्त हो जाएगा आपका। अब बढ़ते अपनी बोनस रोम के ऊपर। सो बोनस रोम में हमारी आती है पिक्सल एक्सपीरियंस। हालांकि ये रोम सबको पता होता है, सबका इसका नाम पता होता है, लेकिन मैंने बोनस में इसलिए रखा क्योंकि अगर आप अपनी स्टॉक रोम से बहुत ज्यादा बोर हो चुके हैं तो तुम इसको यूज कर सकते हो, क्योंकि इसमें आप गेमिंग भी अच्छी कर पाओगे एंड साथ में इसको डेली बेसिस पे भी यूज कर पाओगे। एंड इसका यूआई भी बहुत ज्यादा अच्छा है। हालांकि अगर आपके पास थोड़ा ज्यादा पुराना फोन नहीं है तो तुम इसका यूआई जो एंड्रॉइड तेरह वाली बेस्ड है उसका यूआई बहुत ज्यादा अच्छा है, उसे यूज कर सकते हो। अगर तुम्हारे पास बहुत ज्यादा पुराना फोन है तो भी तुम इस पिक्सल एक्सपीरियंस को यूज कर सकते हो। ये बहुत ज्यादा अच्छी रोम है, इतनी बेकार रोम नहीं लगती मुझे, इसलिए मैंने इसको बोनस रोम में रखा। बाकी कस्टम रोम्स को डालने से पहले ये भी तो पता होना चाहिए कि ये होता क्या है। अगर तुम्हें नहीं पता है तो तुम ये वाली वीडियो देख सकते हो एंड जान सकते हो कि कस्टम रोम क्या होता है, इसको कैसे डाला जाता है। मैं मिलता हूँ तुम्हें किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।